हेलो स्टूडेंट्स, पिछली बार की त, मैंने Monday Morning Blues को English वर्सन दिया था और बहुत सारे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के रिक्वेस्ट पर मैं आज मैं उसका हिंदी वर्सन करने जा रहा हूँ। तो थोड़ा गौर से इसको वीडियो को अंत तक देखिएगा और समझने का प्रयास ज़रूर कीजिएगा, हाँ, English वर्सन और हिंदी वर्सन दोनों को। तो यह जो Monday Morning Blues है आपके unit growing up, growing up जो यूनिट है उसका चैप्टर का नाम है Monday Morning Blues. और इसका जो मेन कैरेक्टर है वह कौन है? टॉम सॉयर। तो टॉम सॉयर, तो यह कहानी अमेरिका के महान ह्यूमरिस्ट और उस उन्हें जो है अमेरिका का जो है सो फादर ऑफ English लिटरेचर कहा गया है, है, है। मिस्टर फॉकनर ने उन्हें फादर ऑफ English लिटरेचर कहा है। और उन, ये यदि Mark Twain जो है उनका <clears throat> पेन नेम है, असली नेम जो है उनका सैमुअल लैंगहॉर्न क्लीमैन था, लेकिन वह जो है Mark Twain के नाम से कहानियाँ लिखती थे। और यह जो आपके कोर्स बुक में है वह जो है सो एक सिंप्लीफाइड रूप में है, मतलब सरल उसको करके प्रस्तुत किया गया है। तो मैं अब जो है सो Mark Twain की कहानी बता रहा हूँ जो आपके कोर्स बुक में है। तो Mark Twain जब भी मंडे आता, आ, आता था तो वह जो है सो बड़ी, उसको जो है सो, आ, मन, क्योंकि मंडे से फ्राइडे तक जो है सो वह स्कूल का दूसरा स्लो सफरिंग स्टार्ट हो जाता था, मतलब पेनफुल स्थिति जो है सो शुरुआत हो जाती थी। वह बड़ा कष्ट में पड़ जाता था क्योंकि वह चाहता था स्कूल नहीं जाना चाहता था, इसलिए वह जो है सो कुछ बहाना ढूंढना चाहा। अब वह क्या, कौन सा जो है सो उपाय ढूंढे, कौन सा बहाना ढूंढे, तो उसने सबसे पहले जो है सो आ, सोचा क्या बहाना ढूंढा जाए। तो देखा, सोचा उसका एक जो है सो ऊपर वाला दांत का एक दांत जो है सो हिल रहा था, वह लूज था, one of his upper tooth was loose. तो उसने सोचा कि मैं ये बहाना ढूंढ करके बता दूंगा जो मैं, और मैं स्कूल नहीं जाऊंगा। फिर सोचा उसने जो कहीं ये बात जो है अंट पॉली मेरी समझ गई तो वह जो है सो क्या करेगी, तो मैं यह दांत को जो है सो उखाड़ डालेगी, उसको बाहर ले आएगी, तो मैं फिर प्रॉब्लम में और ज़्यादा कष्ट हो जाएगा। तो उसने कहा इस ये दांत वाला जो प्रिटेंड है, प्रिटेंडिंग है, एक्सक्यूज है, उसको मैं किसी दूसरे दिन के लिए रखूँगा। और फिलहाल जो है सो उसने एक डॉक्टर से सुना था एक पेशेंट के बारे में जो एक पेशेंट का जो है फिंगर लूज था, तो वह फिंगर जो है सो गिरने वाला था, टो पैर का। तो सोचा कि अपना, तो उसने अपने बिछावन से अपने पैर को निकाला और उसका इंस्पेक्शन किया। तो सोचा कि इस बार यही बहाना किया जाए और उसने सोच करके ऐसा और फिर जो है सो बहाना स्टार्ट उसने कराहना शुरू किया। Groaning, he began to start groaning louder and louder, जोर जोर से वह कराहने लगा। तो यह उसके बगल में सीड सोया हुआ था। इस सीड, इसमें जो है सो कैरेक्टर हैं, मेन कैरेक्टर जो है कौन, आंट सोयर है, प्रोटैगनिस्ट है, सेंट्रल कैरेक्टर है। दूसरा है सीड, फिर आंट पॉली है और फिर जो है मैरी है। ये चार कैरेक्टर इस स्टोरी में है। तो वह जो है सो जोर जोर से कराहने लगा। सीड जो है सो उसके बगल में सोया हुआ था, तो वह जो है सो चाहा उसको जगाना, लेकिन फिर वह नहीं जाग जाग रहा था। लास्टली अंत में जो है सो वह जोर जोर से कराहने लगा, तो सीड का निद्रा थोड़ा भंग हुआ और वह जो है उबासी लिया, yawned, Sid yawned and stretched his what body. तो uh, फिर देखा सीड जो ये तो कर रहे, तो उसने पूछता है उससे, सीड जो तुम क्यों करा रहे हो, why are you groaning so much. इस पर में जो है सो तो टॉम जो है सो कुछ नहीं बोला, फिर बोला अब करा ही रहा था, तो I am dying, I am dying, I am going to die. और वह बोला जो मेरा जो यह विंडो सैस है और एक आंख वाली बिल्ली है, वह जो है एक नए टाउन में जो एक नई लड़की आई है उसको दे देना और उससे वह कहना मैं मर रहा हूँ। ऐसा उसने ऐसा बोले। सीड को बहुत ये खराब लगा और वह जो है सो कहा जी क्या बात है, वह वास्तव में डर गई, डर गया और वह जो है तुरंत वहाँ से अंट पॉली को इन्फॉर्म करने के लिए चला गया। या तो अंट पॉली जो है सो बहुत डर गई जब इस तरह का बात जो है सीड ने बोला अंट पॉली को, तो बहुत speedily hurriedly Aunt Polly came to Tom Sawyer है, उसके पास आया, आई और जब उससे पूछा तो टॉम सॉयर जो है सो दर्द से दर्द करने का बहाना तो कर ही रहा था, लेकिन जब ही अंट पॉली को उसने देखा तो थोड़ा सा उसको आ, ये भी हुआ जो मैं पकड़ा ना जाऊं, और कहा तो क्या बात है टॉम, क्यों तुम, क्या बात है? तो बोला जो आ, मेरा जो है सो आ, ये एक टो है, एक है पाँव का ही एक उंगली है, वह जो है सो दर्द कर रहा है, वह जो है सो सोर है, सोर मतलब फूल गया है। तो वह आ, तो मैं तो डर ही गई संत पोली पोली जो तुम तो बिल्कुल मुझे डरा दिए। और उसने जो है तब जा कर के एक चेयर पर में बैठ गई अंट पॉली, थोड़ा हंसी, फिर जो है सो आ, थोड़ा फिर बोली, फिर हंसी, और फिर जो है सो अंट पॉली, तो इसके कारण तुम मरने नहीं जा रहे हो।
तब ये अंट, ये टॉम सोयर सोचा कहीं जो है सो ये मेरा बहाना पकड़ा तो नहीं गया, मेरा एक्सक्यूज जो है पकड़ा तो नहीं गया है। तो वह जो है का आंट पॉली, आ, मैं तो मेरा दांत जो लूज था वो तो कहना आपको भूल ही गया। आ, तो, तो फिर आंट पॉली बोली क्यों जो है सो तुम्हारे दांत के साथ क्या हुआ है, ये जो इतना दर्द कर रहा था मेरा उंगली जो मैं आपको दांत के बारे में कहना ही भूल गया। तो ओ तब जो है सो ये जो है सो वह समझ गई जो यह लड़का स्कूल नहीं जाना चाह रहा है इसलिए यह बहाना कर रहा है टॉम सोयर। और कहा तुमने you have broken my heart, तुम I am very sad with you, बहुत मैं तुमसे दुखी हूँ, मैं आई मैं तुमसे बहुत प्रेम करती हूँ, लेकिन आज तुमने जो है मुझे आ, बहुत उदास कर दिया, मुझे बहुत धोखा दिया। और इस तरह से जो है सो टॉम सोई टॉम सोयर को जो है सो बहुत वह जो है सो उसे दुखी हुई आंट पॉली। और मैरी थी साथ में, तो मैरी को जो है बोलती है लाओ, हाँ, लाओ चंक ऑफ फायर, एक मतलब जो है आग का टुकड़ा लाओ, एक सील, सिल्क थ्रेड जो है धागा सिल्क का लाओ, आज मैं इसका दांत जो है सो निकालती हूँ। और यह लाया गया सिल्क का एक धागा टॉम सोयर के दांत से बांध दिया गया और दूसरा बेड पोस्ट से, मतलब सोते जो है पलंग उससे के पौवे से बांध दिया गया। और थ्रस्ट जो है उसको आग जो है उसके मुंह के पास ले जाया गया और वह जो है सो दांत जो है जो टूट करके बाहर आ गया और वह जो है सो आ, हवा में डैंगलिंग करने लगा, मतलब एक आवाज़ झनझनाहट की होने लगी। और इस तरह से जो है सो यह कहानी आ, समाप्त होती है। तो यह बड़ा इंटरेस्टिंग चैप्टर Mark Twain ने लिखा है। और यह जो है सो बच्चों कैसे जो है सोचते हैं स्कूल नहीं जाना का, क्या क्या बहाना बनाते हैं, इस संबंध में राइटर जी ने अपना जो है विचार रखा है। यदि अब यह ओरिजिनल स्टोरी नहीं है, इसको सिंप्लीफाइड किया गया है और, और आपके कोर्स में जब आप बड़े होंगे तो इसको जो है सो original story you can read from the book. He has written a collection of short stories Adventures of Tom Sawyer, और उसी में से एक कहानी ये है जो आपके कोर्स बुक में है, उसको सिंप्लीफाइड करके दिया गया है, सरल करके उसको प्रस्तुत किया गया है। तो एक बार आप सबों से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे कि नया वीडियो जो है आप तक फिर मैं पहुंचा सकूं। धन्यवाद।